हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम डिबेंचर चैप्टर्स के जितने भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं वो सारे के सारे एक एक करके देख लेंगे। और मैंने इसमें 15 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रख रखे हैं जो इस बार बोर्ड एग्जामिनेशन 2021 में पूछे जा सकते हैं। और मैं बता दूं आपको, अकाउंट्स, economics और business studies के एमसीक्यू सीरीज हम चालू कर रहे हैं। जो accountancy का तो देख ही रहे हो, हम डिबेंचर तक आ गए। तो आपको चैप्टर फिनिश करके एक बार एमसीक्यू सीरीज को जरूर अटेम्प्ट करना है, जिसमें 15 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आप जब उनका आंसर दोगे तो कॉन्फिडेंस आएगा और आपको ये भी पता चलेगा कि आउट ऑफ 15 आपके कितने मार्क्स आते हैं। और जो क्वेश्चन आपके गलत जा रहे हैं आप मुझसे पहले आंसर दोगे, और जो क्वेश्चन आपके सही जाएंगे वेल एंड गुड, जो गलत जाएंगे प्लीज उनको नोट डाउन कर लेना, उनको लिख लेना, ताकि आप बिफोर एग्जाम एटलीस्ट उन क्वेश्चन को देख लो। ये सारी वीडियोस बिफोर एग्जाम ना देखनी पड़े, सीधे एक पेज में लिखा हो और उनको देख के पन्ना पलटा के एक बार आप चले जाओ, क्योंकि उन क्वेश्चन में जो अभी गलती हुई है मे बी वो आगे गलती हो तो आपको रिपीट नहीं करना है। तो चलो शुरू करते हैं क्लास, और आपको एक एक करके पहले पढ़ना है क्वेश्चंस को, आंसर देना है और फिर देखना है कि मेरा आंसर आपसे मैच करता है या नहीं। ओके, चलो चेक करते हैं। At the time of issue of debentures, debenture account is. तो क्लास जब भी हम डिबेंचर इशू करते हैं तो उसकी दो एंट्री पास होती है, bank account debit to debenture application and allotment account और debenture application and allotment account debit to percentage debenture account. तो बच्चों ये जो परसेंटेज डिबेंचर है ये हमेशा और हमेशा क्रेडिट होगा इशू करते वक्त, और हमेशा किससे होता है, फेस वैल्यू से या नॉमिनल वैल्यू से। क्लियर है? तो बताओ जितना मिला उससे नहीं, क्लास उससे नहीं होता है, क्योंकि कई बार हमें पैसा कम भी मिलता है डिस्काउंट पे जब इशू होता है, ज़्यादा अगर प्रीमियम पे इशू किया है तो ज़्यादा मिलता है। तो आपको हमेशा जो है वो फेस वैल्यू से ही क्रेडिट करना है डिबेंचर्स को। तो इस credited by the nominal value और face value of the debentures, यानी कि 1 का ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट है। आई होप कि आपने भी सी ही लगाया होगा। State whether the following statement is true और फॉल्स, आपको बताना है कि ये स्टेटमेंट सही है या गलत है। ठीक है, loss on issue of debenture is written off in the year the debentures are issued. बिल्कुल सही है क्लास, जो loss on issue of debentures है वो जिस साल हम लोग इशू करते हैं उस साल वो जो लॉस क्रिएट हुआ है। क्लास देखो, अगर आपने डिस्काउंट पे डिबेंचर को इशू किया तो डिस्काउंट ऑन इशू डेबिट होता है। अगर आपने रिडीम किया प्रीमियम पे तो उस सिचुएशन में क्या होता है, loss on issue of debenture debit होता है। आपको पता होना चाहिए, डिबेंचर चैप्टर में पढ़ा रखा है मैंने। अगर आप इशू पे, अगर आप शेयर्स को, डिबेंचर्स को इशू करते वक्त डिस्काउंट देते हो तो डिस्काउंट ऑन इशू क्या होगा, डेबिट। और अगर रिडम्पशन पे प्रीमियम दे रहे हो तो वो भी हमारा घाटा है भाई। अगर लेते वक्त कम पैसा ले रहे हो, देते वक्त ज्यादा दे रहे हो, ये दोनों घाटा है। और इन दोनों नुकसान को कंपनीज एक्ट कहता है हमें उसी ईयर में राइट ऑफ भी कर देना है जिस ईयर ये अकर हुआ है। तो इसे राइट ऑफ करने के लिए हमारे पास पैसा कहाँ से आएगा? सर राइट ऑफ का मतलब, मतलब खत्म करना है, ये जो नुकसान हुआ इसे किताबों से हटाओ, खत्म करो। इसे खत्म करने के लिए किस चीज से खत्म करेंगे? तो जो फर्स्ट ऑप्शन है ध्यान रखना वो है सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व। मैंने आपको बताया भी था क्लास, जो मेरी 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमारा एमसीक्यू सीरीज में है इश्यू ऑफ शेयर, तो मैं उन्हें उस चैप्टर में बताया था आपको कि जो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व इनके 5 काम होते हैं और ये पैसा आप सिर्फ उन्हीं 5 काम में ही इस्तेमाल कर सकते हो। तो एसपीआर जो है, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व जो है, वो आपने डिस्काउंट ऑन इशू और लॉस ऑन इशू, यानी कि ये प्रीमियम ऑन रिडम्पशन भी कुछ लोग कहते हैं इसको, क्योंकि रिडम्पशन पे प्रीमियम है तभी लॉस ऑन इशू है। तो इन दोनों को राइट ऑफ करने में इस एसपीआर से पैसा निकाला जाएगा, एसपीआर से पैसा यूज किया जाएगा। सर बात सही है आपकी, एसपीआर से यूज करेंगे, लेकिन अगर एसपीआर हुई ना तो, तो आप अपने प्रॉफिट से निकाल लेना। प्रॉफिट का मतलब पी एंड एल अकाउंट। लेकिन मैं बता दूं क्लास, कंपनी अकाउंट नहीं बनाती, कंपनी क्या बनाती है? स्टेटमेंट। तो हम बोलेंगे statement of P and L. तो पहली प्रायोरिटी क्या है क्लास? एसपीआर। अगर एसपीआर में नहीं है, मान लो ये 5 रुपए का, ये 3 रुपए का, एसपीआर में कुल 4 पड़ा हुआ है, तो 8 रुपए का लॉस है। राइट ऑफ करने के लिए एसपीआर से 4 ले लो और बाकी 4 किससे ले लो? Statement of P and L से ले लो। तो ऐसे राइट ऑफ होता है। तो आंसर क्या है बताओ क्लास उसका, क्या था answer? From statement of P and L alone. तो प्रॉफिट एंड लॉस से ही लेना है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। प्रॉफिट एंड लॉस से नहीं लेना है क्लास, प्रॉफिट एंड लॉस से पहले एसपीआर से लेना है, बचता है तो पी एंड एल से लेना है। In the blanks, discount और loss on issue of debenture is written off in the year when debentures are issued first from. ये तो मैंने अभी बता दिया क्लास आपको। सबसे पहले कहां से राइट ऑफ करेंगे? सबसे पहले राइट ऑफ करेंगे सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व से, उसके बाद कम पड़ता है तो statement of P and L से। डिबेंचर होल्डर्स आर, X limited एक कंपनी है, इनको पैसों की जरूरत है, तो ये आम जनता को डिबेंचर इशू करते हैं और उनसे क्या ले लेते हैं क्लास? उनसे कैश ले लेते हैं। तो कुल मिला के ऐसा नहीं हो गया कंपनी पब्लिक से उधार ले रही है, और जिनसे उधार लिया जाता है उनको कहा, क्या कहा जाता है? लेंडर्स। ध्यान रखना, जो शेयर्स होल्डर होते हैं ना वो मालिक होते हैं, जो डिबेंचर होल्डर होते हैं क्लास वो लेंडर होते हैं। तो debentures holders are the lenders. Customer तो पता है क्लास, ग्राहक, और वेंडर कौन है? जिनसे हम सामान खरीदते हैं। तो जो डिबेंचर्स हैं वो एक तरीके से कंपनी के लेंडर्स हैं, कंपनी ने इनसे उधार लिया हुआ है, इनको हर साल ब्याज देगी और एक पर्टिकुलर टाइम के बाद इनको इनका पैसा लौटा देगी, जिसको हम कहते हैं रिडम्पशन।
आपको आ, बताना है क्लास की premium on redemption of debenture is a. तो देखो प्रीमियम ऑन रिडम्पशन जो है, अगर हम नेचर की बात करें रियल, पर्सनल और नॉमिनल, क्योंकि ये किसी पर्टिकुलर पर्सन का है तो ये पर्सनल अकाउंट है, या फिर अगर आप इसे लाइबिलिटी भी कोई लिखता है बैलेंस, अगर किसी ने लाइबिलिटी भी लिखा है तो वो भी ठीक है। तो प्रीमियम ऑन रिडम्पशन जो है अगर आपने डिक्लेयर किया तो वो लाइबिलिटी है और साथ में वो पर्सनल अकाउंट का नेचर भी है। I hope कि मेजोरिटी बच्चों ने क्लास इसका आंसर सही किया हो। एंड तक देखना क्लास वीडियो, पंद्रह क्वेश्चन है, आप ही के बोर्ड की प्रिपरेशन चल रही है, कहीं ऐसा ना हो कि कोई क्वेश्चन वीडियो में हो और एग्जामिनेशन में आ जाए और आपने उसे मिस कर दिया हो। सो प्लीज़ एंड तक देखना, और अगर आपको जल्दी जल्दी आंसर दे रहे हो तो फास्ट फॉरवर्ड करके देखो, अगर धीरे धीरे दे रहे हो स्लो, अदरवाइज मैं सजेस्ट करूंगा पॉज करो और आंसर दो। अब स्किप करके देख लो आप वीडियो को, लेकिन देखो सारा ही, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करो। Debenture issues issued as collateral security. Class जब हम डिबेंचर्स को कोलेट्रल सिक्योरिटी में इशू करते हैं, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कोलेट्रल सिक्योरिटी की मीनिंग पेपर में दस में से समझ लो आठ बार पूछा जा चुका है, तो आप ध्यान रखना कोलेट्रल सिक्योरिटी की एक नंबर में मीनिंग बहुत पूछा जाता है, तो आप अच्छे से प्रिपरेशन कर लेना। अगर मान लो मेरे पास एक दस लाख की बिल्डिंग है, मुझे बैंक से चाहिए दस लाख का लोन, मैं बैंक के पास गया, मैंने कहा भाई दस लाख की बिल्डिंग ले लो, गिरवी रख लो और मुझे दस लाख का लोन दे दो। तो क्या बैंक दस लाख की बिल्डिंग पे मुझे दस लाख का लोन दे देगा? नो। बैंक बोलेगा भैया पाँच लाख की कोई एक्स्ट्रा चीज़ जमा करो। तो ये प्रिंसिपल सिक्योरिटी के साथ कुछ एडिशनल सिक्योरिटी इशू करने के लिए मेरे पास कुछ है तो नहीं, तो मैं अपनी कंपनी के डिबेंचर्स को गिरवी रख दूंगा। मैं अपनी कंपनी के डिबेंचर्स को गिरवी रखता हूं, इसी को बोलते हैं इशू ऑफ डिबेंचर, यानी कि मैंने डिबेंचर कंपनी को इशू किए एज अ कोलेट्रल सिक्योरिटी, सहायक यानी कि हेल्पिंग सिक्योरिटी। यानी जो प्रिंसिपल सिक्योरिटी थी, मेन सिक्योरिटी बिल्डिंग, मैंने उसके साथ ही एक डिबेंचर भी गिरवी रख दी है। तो अभी जो डिबेंचर मैंने गिरवी रखा है, सबको बताना है क्लास आंसर देखते हैं कितने लोग क्लास एक्चुअली में एंगेज हैं और पढ़ते हैं। ये जो डिबेंचर कंपनी ने गिरवी रखा है कंपनी सॉरी दुकानदार के पास या बैंक के पास, तो ये बैंक को इंटरेस्ट भी देंगे क्या? मान लो नाइन परसेंट इंटरेस्ट है, तो आपको बताना है क्लास क्या कंपनी इंटरेस्ट देगी बैंक को जो डिबेंचर गिरवी रखा है, ये आपको बताना है यस और नो करके, इंटरेस्ट देगी कंपनी या नहीं देगी। भैया अगर मैं कंपनी मैं अगर कंपनी को उधार देता हूँ और कंपनी मुझे डिबेंचर देती है तो मुझे ब्याज मिलेगा हर साल। तो यहाँ पे कंपनी ने बैंक को डिबेंचर दिए हैं गिरवी रखने के लिए पाँच लाख के, तो कंपनी इंटरेस्ट देगी बैंक को या नहीं देगी आपने बताना है। तो ये तो आपको बताना है कमेंट में, लेकिन क्वेश्चन ये क्या पूछ रहा है देखो, जो डिबेंचर कोलेटरल सिक्योरिटी में इशू किया है उसको रिकॉर्ड करेंगे नहीं करेंगे या कर भी सकते हैं नहीं भी। तो बता दूं क्लास, इसके दो मेथड होते हैं, एक मेथड में हम इसको रिकॉर्ड करते हैं और एक मेथड में नहीं करते, तो इसको कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते, ठीक है। चेक करो।
मशीन सॉरी बिल्डिंग खरीदा है वाई लिमिटेड से चार लाख की। Consideration paid by issue of ten percent debenture, debenture है सौ का एक, और कितने रुपए क्लास डिस्काउंट है? तो आपको बताना ten percent debenture account is credited with. भाई देखो आप इसकी एंट्री पास कर लो पहले। आपने सबसे पहले बिल्डिंग खरीदा तो एंट्री पास करोगे बिल्डिंग टू वाई। किससे खरीदा है क्लास? वाई से। कितने की बिल्डिंग है? नेक्स्ट क्वेश्चन है क्लास, कितने की बिल्डिंग है चेक करो, चार लाख की। तो लिख लो फोर लैक्स और फोर लाख, चार लाख की आपने बिल्डिंग खरीद ली, ठीक है। अब जो पेमेंट करनी है वो वाई लिमिटेड को तो चार लाख ही देनी है। वाई लिमिटेड को जो पेमेंट करनी है वो चार लाख ही करनी है। क्वेश्चन में डिस्काउंट है तो आप सबको पता है डिस्काउंट डेबिट होगा बीस रुपए से, टू परसेंटेज डिबेंचर वो क्रेडिट होता है सौ रुपये से। लेकिन सवाल ये है कि नंबर ऑफ डिबेंचर कितने होंगे, हम कितने डिबेंचर देंगे? भैया तुमको चार लाख रुपए देने, हमारा डिबेंचर है अस्सी रुपए का, तो कितने डिबेंचर दें तुमको? तो चार लाख को आप एट्टी से डिवाइड दे दोगे तो आएगा कितने डिबेंचर क्लास? चार लाख को डिवाइड दोगे एट्टी से तो पाँच हज़ार डिबेंचर क्लास आएगा। तो पाँच हज़ार इंटू सौ, तो परसेंटेज डिबेंचर कितने से क्रिएट हो गया? पाँच लाख से। पाँच हज़ार इंटू बीस एक लाख। क्लास ये तो मैंने आपको issue of debenture as a collector sorry consideration other than cash का पूरा क्वेश्चन ही करा दिया आपको। चेक कर लो ऑप्शन कौन सा करेक्ट है। तो इस तरीके से तीन नंबर में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, issue of debenture consideration other than cash. तो मेजोरिटी बच्चे चार लाख लिख के आएंगे और या चार अस्सी या तीन बीस जो भी है, लेकिन सही आंसर जो है वो है पाँच लाख रुपए। ओके नेक्स्ट, जो डिबेंचर इशू करते वक्त आपने प्रीमियम लिया है उसको हम एसपीआर में लिखेंगे। क्लास देखो बिल्कुल सही है, ट्रू स्टेटमेंट है, क्योंकि आप डिबेंचर को इशू करते वक्त, आप डिबेंचर को इशू करते वक्त चाहे शेयर को इशू करते वक्त जो भी प्रीमियम लेते हो एक्चुअली वो होता है एसपीआर ही है और वो क्रेडिट होता है। Like bank account debit to debenture application और अगला एंट्री होती है debenture application account debit to percentage debenture to SPR. तो एसपीआर यहाँ पे क्या है क्लास? क्रेडिट है। Discount on loss of issue of debenture restricted to, restricted to यानी कि जो डिबेंचर्स आप कंपनी इशू करती है उस पर जो डिस्काउंट है वो मैक्सिमम कितना परसेंट दे सकते हैं, मतलब मैक्सिमम बताना है आपने कितना डिस्काउंट मैक्सिमम होता है। देखो शेयर्स तो डिस्काउंट पे इशू नहीं होते, परमिसिबल नहीं है, डिबेंचर हो सकते हैं। मतलब पब्लिक से पैसा लेते वक्त आप सौ की जगह नब्बे ले सकते हो कि उनकी वैल्यू सौ है पर ले रहे हो नब्बे। तो इस सिचुएशन में मैक्सिमम डिस्काउंट कितना दे सकते हैं बताओ फटाफट। क्लास सही बताऊं तो ऐसा कुछ भी नहीं लिखा है कि मैक्सिमम डिस्काउंट कितना देना, आपकी मर्जी, आप कितना भी दे सकते हो। तो कन्फ्यूजन मत हो जाना क्लास दस बीस पच्चीस परसेंट पे बोर्ड में, डिस्काउंट पे कोई लिमिट नहीं है, ना ही प्रीमियम पे।
Discount on loss on issue of debenture is written off from, तो मैंने बताया ना क्लास आपको, जो इशू करते वक्त डिस्काउंट दे दिया या जो रिडीम पे प्रीमियम दे रहे हो, तो इशू करते वक्त डिस्काउंट दिया वो डिस्काउंट है, रिडीम पे प्रीमियम दे रहे हो वो लॉस है, तो उसको कहाँ से राइट ऑफ करेंगे? एसपीआर से। पहले एसपीआर से अगर है तो, और फिर स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल से, खाली स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल से या जनरल रिजर्व से। तो सही आंसर है क्लास, पहले एसपीआर से करेंगे है तो, अगर नहीं है तो फिर तो स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल से करना ही करना है। तो चारों ऑप्शन ढंग से पढ़ना, कहीं पहले पे टिक लगा दो। Which of the following statement is correct? Debenture holder owner होते हैं, ये तो हमने शुरू से ही पढ़ रखा है। डिबेंचर होल्डर कौन से होते हैं? वेंडर होते हैं, ओनर नहीं होते। आपको बताना सही स्टेटमेंट कौन सा है, तो पहले तो गलत हो गया। A debenture holder can get his money back only on the liquidation of company. Plus गलत है, कंपनी बंद होगी तो डिबेंचर होल्डर को पैसा मिलेगा, ऐसा नहीं है। रिडेम्पशन का टाइम पीरियड होता है पाँच साल दस साल, तो जो टाइम है उसके बाद कंपनी उसको पैसा लौटा देगी। वो तो उधार वाले हैं, मैंने आपसे उधार लिया, चार साल पाँच साल बाद लौटा दूंगा, जैसे आपसे मेरी बात होगी। Debenture is issue at a discount, क्या डिबेंचर इशू हो सकता है डिस्काउंट पे और प्रीमियम पे लौटाया जा सकता है क्लास? तो बिल्कुल, अगर आपने डिबेंचर चैप्टर पढ़ रखा हो तो इशू नब्बे पे हो सकता है डिबेंचर और रिडीम एक सौ दस पे बिल्कुल हो सकता है। तो इशू, आ, मतलब issue par, issue premium, issue discount किसी भी हो सकता है। रिडीम की लेकिन दो ही कंडीशन है, ध्यान रखना। रिडीम जो है वो पार पे होता है और रिडीम होता है प्रीमियम पे। आप कम पैसा बाद में नहीं लौटा सकते, या पार लौटा सकते हो सौ का सौ या प्रीमियम सौ का एक सौ दस। तो इशू और डिस्काउंट रिडीम पे बिल्कुल हो सकता है, स्टेटमेंट सी करेक्ट है। डिबेंचर होल्डर को क्या इंटरेस्ट मिलेगा सिर्फ प्रॉफिट होगा तो? बताओ क्लास कमेंट करके, अगर प्रॉफिट होगा तो ही इंटरेस्ट मिलेगा क्या? अगर मैंने आपको उधार दिया और आप लॉस में चले गए तो क्या आप मुझे ब्याज नहीं दोगे? क्लास डिबेंचर होल्डर का जो इंटरेस्ट है ना वो चार्ज होता है, चार्ज मतलब देना ही देना, चाहे प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो, पूरा इंटरेस्ट देना ही देना है। नहीं दिया तो डिबेंचर होल्डर आपकी कंपनी को बंद भी करवा सकते हैं। Company issue five thousand seven percent debenture hundred eight at a price of ninety four, सौ का है, छह रुपये डिस्काउंट है, नाइन्टी फोर में इशू किया है। It will credit seven percent debenture account will be. तो आप मुझे बताओ इशू की एंट्री क्या होगी? Bank account debit to debenture application account, यहाँ आएगा नाइन्टी फोर, नाइन्टी फोर, डिबेंचर कितने? पाँच हज़ार। अगली एंट्री क्या होगी? Debenture application account debit to percentage debenture, discount है तो डिस्काउंट भी क्या होगा? डेबिट। डिस्काउंट है छः रुपये का, ये नाइन्टी फोर परसेंटेज डिबेंचर में हमेशा फेस वैल्यू आता है, तो पाँच हज़ार इंटू सौ, तो ये क्लास टोटल बनता है पाँच लाख रुपए। तो परसेंटेज डिबेंचर अकाउंट जो क्रेडिट होगा वो कितने से क्लास होगा? पाँच लाख, क्योंकि आप सबको पता है कि ये हमेशा फेस वैल्यू से क्रेडिट होता है। आपको फेस वैल्यू लिख देनी जो भी फेस वैल्यू है।
Apple computer limited issue करती है ten thousand seven percent debenture of hundred each at a discount of six. Same वही पॉइंट है, 94 में इशू कर रही है। कब? 1 अक्टूबर। तो कंपनी ने 1 अक्टूबर को इशू किया है। Interest for the year end thirty first March twenty will be, तो आपको इंटरेस्ट बताना है। आप प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनो, कभी भी आपको इंटरेस्ट की कैलकुलेशन करनी है डिबेंचर पे, वो हमेशा फेस वैल्यू पे होगा। दस हज़ार डिबेंचर्स है, फेस वैल्यू हंड्रेड है, चाहे इशू पार पे हुआ हो, चाहे इशू प्रीमियम पे हुआ हो, चाहे इशू डिस्काउंट पे हुआ हो, चाहे रिडीम पार पे हुआ हो, चाहे रिडीम प्रीमियम पे हो, मुझे मतलब नहीं है। जो डिबेंचर्स को इंटरेस्ट जाएगा ना, वो हमेशा और हमेशा फेस वैल्यू पे ही जाएगा। दस हज़ार इंटू सौ कितना बनता है? दस लाख। और दस लाख का सात परसेंट जो बनेगा, सत्तर हज़ार मत लिख देना। इशू कब किया था? इशू कब किया था? अक्टूबर को ना। तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, कितने महीने हुए भैया? छः महीने का जो दोगे ब्याज। दस लाख का सात परसेंट कितना बनेगा? सत्तर हज़ार, छः महीने का पैंतीस। ऑप्शन नंबर डी जो है वो correct। William Penn Limited issue ten thousand seven percent debentures of hundred each at discount of चार। तो इशू करते वक्त इन्होंने सौ इंटू, सॉरी कितने डिबेंचर्स हैं क्लास? दस हज़ार, और डिस्काउंट दिया चार रुपये का, तो चालीस हज़ार का टोटल क्या दे दिया? डिस्काउंट दे दिया। भैया चार रुपये तो एक डिबेंचर का है ना, इशू तो दस हज़ार डिबेंचर किए, तो चालीस हज़ार का ये डिस्काउंट दे दिया। कंपनी के पास पहले से एस पी आर में पच्चीस हज़ार है, it will write off discount on issue of debentures. तो ये कैसे राइट ऑफ करेगी भाई? देखो चालीस हज़ार रुपये का टोटल लॉस हुआ है, पच्चीस हज़ार एस पी आर से कर दो राइट ऑफ, पच्चीस हज़ार तो है ना एस पी आर में, और बाकी कहाँ से राइट ऑफ करना है? स्टेटमेंट ऑफ पी एन एल से, तो बचा कितना? पंद्रह। पढ़ लो ऑप्शन कौन सा करेक्ट है और लगा दो टिक। तो पच्चीस हज़ार एस पी आर से और पंद्रह हज़ार स्टेटमेंट ऑफ पी एन एल से। चेक करो, पच्चीस हज़ार फ्रॉम एस पी आर और पंद्रह हज़ार from statement of P and L. और ये चीज़ ना फाइनेंस कॉस्ट होती है, स्टेटमेंट ऑफ पी एन एल अगर आपने बनाया होगा तो फाइनेंस कॉस्ट के अंदर डालते हैं इसको बस। और सब तो गलत है पॉइंट। पंद्रह हज़ार क्यों लोगे एस पी आर से? सारा एस पी आर से सारा पी एन एल से भी लेना। State whether following statement is true और फॉल्स। आखिरी क्वेश्चन है क्लास, लाइक करना मत भूलना वीडियो को, मैं कंटिन्यू आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ तो यार कम से कम इतना तो आप लोगों का रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है, आप लोगों को वीडियो शेयर करनी चाहिए सारे दोस्तों में, जो भी क्लासमेट से एक पढ़ाई का माहौल बनाना है अच्छे से।
और खुद भी कमेंट करना है और उनसे बोलना है कमेंट करो स्कोर कितना है आपका। क्लियर है? आप लोग क्लास ऐसे सपोर्ट करते रहो, जो जो आप लोग बोलोगे जैसे वीडियोस के लिए मैं आप लोगों के लिए ऐसी वीडियोस लाता रहूँगा। आप जो जो बोलते हो कमेंट पढ़ता हूँ, उसको नोट करता हूँ, आने वाले टाइम में उसके हिसाब से मैं वीडियोस प्रिपेयर करता हूँ। ओके, चलो लाइक करके जाना क्लास और स्कोर जरूर बता देना। <clears throat> देखते हैं किसके आउट ऑफ फिफ्टीन फिफ्टीन आते हैं। Debentures are normally shown in the long term borrowing under the non current liability. एक हेडिंग होती है non current liability balance sheet में, उसके अंदर आता है long term borrowings. Long term borrowings, तो क्या इसी के अंदर डिबेंचर्स आते हैं? ये बिल्कुल सही है स्टेटमेंट। डिबेंचर होल्डर, जो डिबेंचर्स होते हैं ना अमाउंट, एक तरीके से वो लॉन्ग टर्म बोरोइंग ही तो है, लंबे समय के लिए उधार लिया हुआ है, तो वो उसी के अंदर रिकॉर्ड किए जाते हैं। ओके, तो आई होप कि आपको समझ आया होगा और नेक्स्ट क्लास में हम आगे जाके कंटिन्यू करेंगे। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।